Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं deadpool 3 फिल्म की अनाउंसमेंट के बारे में। हालांकि इसकी अपडेट केविन फैगी की तरफ से पहले ही कंफर्म कर दी गई थी कि डेडपूल के भी प्रोजेक्ट पर एमसीयू की तरफ से काम चल रहा है, जिस पर कई सारे स्टेटमेंट निकल कर आ चुके हैं, खास करके बॉब आइगर के, जिन्होंने डेडपूल के फैंस को यही श्योर किया है कि ये फिल्म आर रेटेड होने वाली है। लेकिन अब वो ड्राफ्ट कितना ज्यादा सच निकल कर आएगा उसका पता तो इस फिल्म के आइडिया के बाद ही चलेगा, क्योंकि इस फिल्म की कंफर्मेशन के साथ जो दो राइटर्स अटैच किए गए हैं वो मोलिनिक्स सिस्टर्स है, जिन्हें इस फिल्म की कहानी लिखने की जिम्मेदारी दी गई है। यानी कि यहाँ तक पहले के दो राइटर्स पाउलो रीट्स इस प्रोजेक्ट के साथ में इन्वॉल्व नहीं थे अब तक, जिन्होंने इसके पहले फॉक्स यूनिवर्स के साथ मिलकर डेडपूल के दोनों पार्ट्स की स्टोरी लिखी है, जिसमें पहले पार्ट के डायरेक्टर का साइड बिल्कुल ही अलग था। यानी एक तरीके से उन्होंने डेडपूल वन के बाद ही अपनी दूरी इस फ्रेंचाइजी को आगे ना कंटिन्यू करने की बना ली थी, क्योंकि उनकी ज्यादातर तो कंप्लेंट इसी बात को लेकर थी कि उनका कंट्रोल फिल्म पर बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि रियान रेनॉल्ड्स ने ही पूरी तरीके से फिल्म को अपने कंट्रोल में ले रखा था, जैसा स्टेटमेंट फ्रैंक मिलर ने टर्मिनेटर डार्क फेट फिल्म को डायरेक्ट करने के बाद भी दिया था। और शायद हो सकता है कि ऐसा ही कंट्रोल रियान रेनॉल्ड्स ने डेडपूल के पूरे के पूरे यूनिवर्स पर एमसीयू के यूनिवर्स में आने के बाद भी रखा होगा, क्योंकि उन्हें उनकी पूरी की पूरी पुरानी टीम फिर से वापस मिली है, जिसके साथ वो आइडिया डिस्कस कर कर आगे इस यूनिवर्स को कंटिन्यू करेंगे। और ये अपडेट रियान रेनॉल्ड्स ने केविन फैगी से मीटिंग के बाद दी थी कि केविन फैगी को उनका आइडिया और पिच बहुत ही ज्यादा पसंद आया है, जिसे कंटिन्यू करने की जिम्मेदारी उन्होंने रियान रेनॉल्ड्स की टीम के कंधे पर ही डाल रखी है। लेकिन सवाल तो अब भी बनता है कि रियान रेनॉल्ड्स को क्रिएटिव फ्रीडम एमसीयू में आने के बाद कितना ज्यादा मिलता है, जिसके साथ साथ अब इस फिल्म के साथ में क्या क्या अटैचमेंट की गई है, चलिए उन्हीं सभी के बारे में बात करते हैं। जिससे पहले अब बनेगी मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो फैंस को सबसे ज्यादा डाउट डेडपूल के कैरेक्टर के एमसीयू में आने के बाद यही है कि एमसीयू के यूनिवर्स में डेडपूल को रिप्रेजेंट आर रेटेड और पीजी थर्टीन की रेटिंग के साथ किया जाएगा, जिसका एक वर्जन हम टेस्ट के ही हिसाब से डेडपूल 2 फिल्म के दो अलग-अलग वर्जन को देखकर देख चुके हैं, जिनमें से एक ब्रूटल और आर रेटेड वर्जन था, तो दूसरा डिज्नी की तरफ से ट्राई किया गया पीजी थर्टीन वाला डेडपूल, जिसका title once upon a time Deadpool रखा गया था। लेकिन वो एक्सपेरिमेंट इतना भी ज्यादा खास नहीं चला है, जिसके बाद जाकर बॉब आइगर की तरफ से कंफर्मेशन डेडपूल के यूनिवर्स को आर रेटेड रखने की ही की गई है। यानी कि एक उम्मीद बॉब आइगर की तरफ से तो मिलती ही है, लेकिन जब तक उस पर सफाई खुद केविन फैगी आकर नहीं दे तब तक फैंस को उस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होगा। और अगर कुछ रूमर की बात करें तो ऐसी planning Doctor Strange in the Multiverse of Madness के बाद की रखी गई है। बाकी रिसेंटली वॉल्ट डिज्नी के मूवीज के स्लेट्स को जो रिलीज किया गया था उसमें हमें मार्वल की कुछ और फिल्मों की रिलीज डेट साल 2024 तक की मिली है, जो चीज आपको स्क्रीन पर दिख भी रही होगी। वेल, इस डिटेल पर मैं फिर कभी वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि उस साल की सभी मार्वल फिल्मों की किसी भी टाइटल को रिवील नहीं किया गया है और यही एक बड़ी दिक्कत है। लेकिन पिछले कुछ सालों से मार्वल में जो चीजें थोड़ी डार्क चल रही है, जिसका एग्जैक्ट पता तो हमें इसी मंथ मून नाइट की सीरीज को देखकर लग जाएगा कि उस टोन पर एमसीयू वाले कितने ज्यादा जा रहे हैं, यानी लिमिट को क्रॉस कर कर। बाकी इटर्नल्स फिल्म में भी एक छोटे से सेक्स सीन को दिखाकर फैंस को पूरी तरीके से सरप्राइज कर दिया गया है कि अब एमसीयू पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहा है। तो let's see कि डेडपूल को भी लेकर एमसीयू के यूनिवर्स में किस तरीके से चीजों को बदला जाता है, क्योंकि इनमें जो सबसे बड़ा मेजर चेंज है वो अगेन इसके राइटर को ही लेकर है, जिसके पहले पिच को पूरी तरीके से लिखकर खत्म मोलिनिक्स सिस्टर ने कर दिया है। और बात रही इसके सेकंड पिच की, तो उसकी पूरी की पूरी ज़िम्मेदारी डेडपुल फ़िल्म के पहले के दो राइटर रिट्स और पॉल को दे दी गई है। यानी कि कमान फिर से उनके अंडर आ गई है, जिस पर अब उनकी राइटिंग कैसे रहेगी, उसका अंदाज़ा भी आपको डेडपुल की दो फ़िल्मों को देखकर आ जाता है। इसलिए तीसरे पार्ट की कहानी को लेकर डरना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। बाकी जॉर्ज बॉलिन की तो कंफर्मेशन अभी भी रूमर के तौर पर की ही जा रही है कि उनका कैरेक्टर जैजी बीट्स के डोमिनो की तरह शायद से इस फ़िल्म में रिटर्न आने वाला है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो केबल और डोमिनो के कैरेक्टर को लेकर अभी भी एमसीयू में बातचीत चल रही होगी। लेकिन चांसेस उन कैरेक्टर्स के इस फ़िल्म में दिखने के बहुत ज़्यादा है। जिसके बाद बात करें अब डायरेक्टर की तो इसकी ज़िम्मेदारी अब पूरी तरीके से रियान रेनल्ड्स के फेवरेट डायरेक्टर शॉन लीवी ने संभाल ली है, जिन्होंने इसके पहले रियान रेनल्ड्स के साथ मिलकर फ्री गाय और एडम प्रोजेक्ट जैसी फ़िल्म बना रखी है। और दोनों ही फ़िल्मों का टोन कितना ज़्यादा फनी और एंटरटेनिंग रखा गया था, अगेन उसका भी अंदाज़ा आपको फ़िल्म देखकर हो जाता है कि ये जोड़ी हिट नहीं बल्कि सुपर हिट है। और अब इससे ये कंफर्मेशन भी मिल जाती है कि रियान रेनल्ड्स की पकड़ डेडपुल के पूरे के पूरे यूनिवर्स पर कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बिल्कुल ही ड्वेन जॉनसन की तरह, जिन्होंने ब्लैक एडम फ़िल्म के लिए अपनी जोड़ी जोएमी कोट सारा से बना रखी है, जिन्होंने उनके साथ डिज्नी के लिए जंगल क्रूज जैसी फ़िल्म बनाई थी। और अब ये जोड़ी डीसी में ब्लैक एडम फ़िल्म के साथ पूरी तरीके से रेडी है, जो शायद आगे भी फैंस को ऐसे ही सरप्राइज़ करते रहेगी। लेकिन फ़िलहाल तो बात डेडपुल के यूनिवर्स की चल रही है, जिसकी ये कंफर्मेशन डेडलाइन वालों की तरफ़ से की गई है। और बाद में इस आर्टिकल को कोट खुद रियान रेनल्ड्स ने भी अपने Instagram पर कंफर्म कर कर बता दी थी कि डेडलाइन वाले बिल्कुल सच बोल रहे हैं। यानी कि उन्हें यहाँ पर भी फ्रीडम दिया गया है कि वो डायरेक्टर का नाम रिवील कर दे। लेकिन अब भी देखा जाए तो इसकी स्टूडियो की तरफ़ से ऑफिशियल कंफर्मेशन निकल कर नहीं आई है, जो अगेन कब होगी उसकी डिटेल मैं आपको दे चुका हूँ। और अगर उस हिसाब से देखा जाए तो डेडपुल के कैरेक्टर का कैमियो की रूमर अब तो हिसाब से बहुत ही ज़्यादा Doctor Strange in the Multiverse of Madness पे लगाई जा रही है। क्योंकि जहाँ राइटर से लेकर डायरेक्टर तक की कंफर्मेशन की गई है तो फिर वो दिन दूर नहीं कि इस फ़िल्म का अनाउंसमेंट काफ़ी जोरों शोरों से किया जाए और फैंस को राहत दे दिया जाए, जिसमें अगर अब अनुमान लगाया जाए तो उस हिसाब से ये फ़िल्म डेफिनेटली 2014 में ही फैंस के लिए पूरी तरीके से बनाकर रेडी कर दी जाएगी। क्योंकि साल 2023 के बिल्कुल भी चांसेस नहीं है कि डेडपुल के यूनिवर्स को उस साल से रिप्रेजेंट किया जाए। इसलिए साल 2024 डेडपुल क्या फैंटास्टिक फोर तक के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। और हाँ ब्लेड के यूनिवर्स के लिए भी, जिस बारे में अब आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूँ अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अगर कुछ डिस्कस करना है तो Instagram पर ग्रुप बना हुआ है, जहाँ पर फ़िल्मों से रिलेटेड डिस्कशन होते रहते हैं। बाकी अब मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में, किसी और फ़िल्म या फिर किसी और सीरीज़ के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। Till then bye.